हैलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल आर्म सिलेब्रिटिस पे हल ही में दिये गए ए आर रह्मान के बयान पर अब बॉलिवुड में विवाद जोर पकड़ते जा रहा है उन्होंने बॉलिवुड के गडबाजी पर निशाना साथते हुए कहा था के मेरे खिलाव भी एक गैंग काम कर रही है जो मेरे बारे में हमेशा गलत अफायलाते रहती है जिसके कारण मुझे काम मिलने में काफे परिशानी होती है इस बयान से उन्होंने बॉलीवूड में चर्रे नेपोटिजम पर सीधे निशाना साधा था दरसल सुशान सिंग के आत्मत्या के बाद बॉलीवूड में नेपोटिजम के उपर विवाद जोर पकड़ते जा रहा है इस विवाद में अब A.R. रह्मान के बाद शेकर कपूर ने भी अपना बयान देखकर खलबली मचा दी है शेकर कपूर ने A.R. रह्मान के दिये हुए इंटर्वीव की अकबार कटिंग को अपने ट्रीटर पर शेर करते हुए दिखा है रह्मान आपको पता है आपके साथ क्या प्रावलम है आप ओसकर विजेता है आपने खुद को साबित किया है कि आप बॉलीवूड को चलाने वाले गैंग से भी ज़ादा प्रबावशली हो ओसकर रवाड बॉलीवूड में किस अफडेट की तरह है इस पर प्रतिक्रिया देते हुए मशूर संगीतकार A.R. रह्मान ने कहा है खोया पैसा और प्रसिद्धी वापस आ सकती है लेकिन खोया समय कभी वापस नहीं आता है इसलिए हमेशा चीजों से आगे बढ़ते रहना चाहिए A.R. रह्मान के इस बात का कई फिल्मी सितारे सबोग कर रहे है बॉलिवूड में चर्रे इस नेपोडिजम के विवाद पर अब एक्टर्स के अलावा गायक, संगीतकार और फिल्म डारेक्टर भी खुल के सामने आकर बात कर रहे है इस मामले में और अपडेक जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए थांक्स पर वाचिंग